ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आप की राशियो का हाल मित्रू साधर जैसी कृश्ण हमारे यूट्टूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल यह राशी फले 21 नवंबर 2020 शनी बार का दिन है कार्तिक माहा के शुकलपक्ष की सब्तमी तिथी रहेगी स्रवन नामक नक्षत्र होगा मकर राशी में चंद्रमा बिद्यमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूर दिशा में रहेंगे इसलिए पूर दिशा की यत्रा करना नुकसंदाई साभित होगा यदि किसी कारण वस्पूर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो अध्रक खा करके यात्रा शुरू कर सकते हैं राहुकाल जो कि सुबह नो बजे से लेके साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब मंगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव वरश्चिक रासी में वहीं चंद्रमा जो की मकर राशी में मंगल ग्रह मीन राशी में बुद्ध तुला राशी में देव गुरु ब्रहस्पती मकर राशी में शुक्र तुला राशी में शनी देव मकर राशी में राहु वरश्चिक रासी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार व्रशब, मिठुन, सिंग, व्रश्चिक और मकर ये पाँच राशियां सबसे अधिक भागिशाली रहने वाली है दिन इनके लिए लाप प्रत सिद्ध होगा, धन लाप के साथ साथ कारिक्षेत्र में इनको धान, मान, सम्मान, यस प्रतिष्ठा का भी योग बनने वाला है अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतितक जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की संतान की ओर से कोई सुब समाचार मिलने से मन प्रसन रहेगा तद्धा मनुरंजन संबंदी कारिक्रम बनेगे पारिवारिक गती विडियो को सुचारू रूप से चलाने में आपका विशेष योगदान रहेगा और उसमें आप कामियाब होंगे घर के लोगों के कारियों से जढ़ा आपको अपने कारियों की चिन्ता रहेगी करने का प्रयास न करे, सबको अपनी इच्छा के अनुशार सुतंतरता पुर्वक कारी करने दे इससे घर का माहूल उचित बना रहेगा अज पडोसी के साथ किसी बात को ले करके विवाद हो सकता है इसलिए अत्यादी क्रोध करने से आपको बचना चाहिए कारिक्षित्र में कोई महत्योपूर्ण जुम्मधारी आपको मिलने वाली है और उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में यदि आप कोई भी फल चड़ा देंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वर्षव रासी की अगर आप राजनितिक शेत्र से जुड़े हैं तो आपके संपर्क से आपको अच्छे आउसर प्राप्त होंगे इसलिए अपने संपर्क सुत्रों को अधिक मजबूत बना कर रखे प्रापर्टी संबंदित कोई कार्यदी रुका हुआ है तो वहाँ हल हो जाएगा विध्यार्थियों को अपनी पढ़ाई के तरफ विशेज ध्यान देने के होशकता है आज किसी प्रकार की यात्रा या वाहन इस्तेमाल करना इस्तिगित रखे क्योंकि किसी प्रकार की जो है नुकसान होने की आशंका बन रही है वाद विवाद से आपको दूर रहना चाहिए कारिक्षेतर में अपनी सूजबूज और समझदारी से आपको काम करना होगा उपाई के रूप में देवी जी के मंदर में सिंदूर चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोजमर्रा की जिंदगी से हट करके कुछ नया करने का प्रयास करेंगे या फिर ऐसे विचार करेंगे इसे आपको मैंसिक तथा शारिलिक ठकावट दूर हो जाएगी और एक नई उर्जा के प्रभाव से आप अपने अंदर जो है उर्जावान महसूस करेंगे और फाइनेंस के ख्षेत्र में महत्वपूर्ण नेने लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है परंतु कोई भी कारी करने से पहले उसके सभी पहलूओं पर अच्छी प्रकार से सोच विचार अवश्य करें यसे आपके धन संबंदी जो नुकसान है उससे आप बच पाएंगे रिस्क लेने के प्रवत्ती से आपको दूर रहना चाहिए और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में गुर चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की घर के नवी निकरण या सुधार जैसी योजनाओं पर आप कारी करेंगे और अपने बजट पर आपको ध्यान रखकर ही आगे बढ़ना चाहिए जल्द बाजी में कोई भी फैसला न करे प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कोई काम यदि आप करने जा रहे हैं तो उसमें भी सोच समझ करके आपको काम करना चाहिए घर के वातावरण को संतुले तथा खुश्टनुमा बनाए रखना आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा इसके लिए कुछ समय घर परिवार की देखभाल में भी आपको लगना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय पीले रंग की मिठाई काना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की आज किसी मित्र की राजनितिक पावर और आपके लिए रास्ता खोल सकती है मतुपूर्ण मुद्दे पर सलह मश्वरा होगा परिवार के साथ मनोरंजन संबंदी गती विदियों में आपका समय वितित होगा अपने व्यक्तिगत कारियों में व्यस्त रहने के कारण कुछ नजदी की रिस्ते नजर अंदाज हो सकते हैं इसलिए अपने संबंदों को खराब होने से आपको बचना आवश्यक होगा बच्चों की गती विधियां तथा उनकी संगती पर नजर आवश्य रखे और उपाई के रूप में यदि आप भैरव जी के मंदिर में लाल कपड़ा चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की इस समय ग्रहन अक्षत्र आपके जीवन में कुछ सकार अत्मक परिवर्तन ला रहे हैं आपको बहतरीन उपलबदिया हासिल होगी किसी भी कारी को गंभीरता से विचार विमर्श करके उस पर कारी करे आपको लाब अवश्य ही प्राप्त होगा कभी कभी आपका गुस्सा तथा जल्द बाजी जिसा स्वभाव आपके लिए परिशानी उत्पन कर सकता है तथा दूसरों के साथ संबंदों में खटास आ सकती है इसलिए कुछ समय आत्म अवलोकन में लगाएं इससे आप सही वा गलत में फर्क पेड़ा कर पाएंगे व्यावसाई गतिविध्या निर्वेगन रूप से चलती रहेगी सहयोगियों तथा मित्रों से भी आपको फायदा होगा उपाय के रूप में पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की रिष्टेदारों के साथ खराब संबंदों को सुधारने में आपकी विशेश भूमी का रहेगी इसमें आप कामियाब होगे संतान पक्षि को कोई उपलबधी हासिल होने से सुकून और खुशिया आपको प्राप्त होगी तथा इस खुशी को एंजाय करने के लिए परिवार के साथ घूमने फिरने का कोई कारिक्रम आपका बन सकता है ध्यान रखे कि दूसरों के मामलों में अधित डखल न दे आपके मान सम्मान में इससे कमी आ सकती है बहतर होगा कि अपने काम से ही काम आपको रखना चाहिए पड़ोसियों के साथ संबंद मदूर बना करके आपको रखना होगा करिक्षित्र में महत्तुपूर्ण जिम्मेदारी आपको मिलने वाली है और उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद मीठी वस्तुखाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की आजकल आप धैरिव शांति पूर्ण तरीके से अपने कारियों को शंपन करेंगे इस स्वभाव की वज़ा से आपको अपने काम के उच्चित परिणाम हासिल होंगे तथा मानसिक सुकुन भी आपको मिलेगा रुका हुआ पैसा आपको मिल जाएगा युवाओं तथा विध्यार्तियों को अनुशासित तथा मर्यादित दिन चरिया बना कर रखना अतिया वश्यक है लापरवाही की वज़े से लोग अपने लक्ष से भटक सकते हैं अपनी महत्वपूर्ण चीजों तथा दस्तावेजों को स्वयम सम्हाल कर रखे दूसरों पर निर्भर न रहे अगर करक्षित्र में कुछ नया काम श्कुरू करने की सोच रहे हैं तो उस पर दोबारा विचार करने की आउशकता है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में मिस्री का भोग लगा करके परिवार में प्रसाद बाटेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की धार्मिक तथा अध्यत्मिक खेत्र से जुड़ी गती विदियो में कुछ समय आपका वितित होगा रिष्टदारों का आगमन आपके घर में हो सकता है शुब और मांगलिक कारिक्रम की चर्चा भी आपके घर परिवार में संपन हो सकती है विद्यार्तियों को अपने कैरियर संबंदी चिंताओं को जो है हल करने का अउसर प्राप्त होगा नई नोकरी या नया काम करने का उनको अउसर प्राप्त होने बाला है उपाई के रूप में यदि आप गनेश जी के मंदिर में दुर्वा और गुड चड़ाएंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की पिछले कुछ समय से चली आ रही वेपरेट परिस्थितियों में आज अचानक कोई ने कोई मोड आएगा अनुभव व्यक्ति की आपको मड़द मिलेगी इससे आप समस्याओं से सुलजने में या बाहर निकलने में जो है सरल तरीके से उसमें सफलता को प्राप्त करेंगे सलह की अवलेलना बिलकुल न करे और जो सलह मिले उस पर गोर आपको करना चाहिए तथा किसी प्रकार के जंजट से आपको दूर रहना चाहिए उपाई के रूप में भोजन के बाद मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं कुंबराशी की जिस लक्ष को प्राप्त करने के लिए आप काफी समय से प्रयास रत थे उसके परिणाम आपको आपके पक्ष में प्राप्त होने बाले हैं और आपको बहुत अधिक महनत करने के बाद सफलता मिलेगी और जो सफलता मिलेगी आगे चलकर वह इस्थाई रूप आपके जीवन में प्राप्त कर लेगी उपाई के रूप में यदि आप गाय को गुड़ खिलाएंगे तो आपका देन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की इस्थाई संपत्ती जैसे भूमी भवन वाहन की खरीदी संबंदी योजना बनेगी इन कारियों के लिए ग्रह स्थिती बहुत अनुकूल है इसलिए प्रयास करते र भगवान विश्णु जी के मंदिर में पीला फल चड़ाना आपके लिए शुप फल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा परिवार को साधर जैसी साधर धर्निवाद